Hello and welcome back viewers to At Ease No Media, where we discuss media related topics at ease. ये वीडियो में आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि mass communication के स्कोप्स के बारे में, कि mass communication पढ़ के या mass communication के माध्यम से क्या-क्या होता है। ये वीडियो दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक है इंट्रोडक्शन कि mass communication से क्या होगा और दूसरा quick discussion of the range of mass communication कि mass communication क्या-क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इधर जैसे कि हम लोग देख पा रहे हैं कि इधर हम लोग जानेंगे introduction for the scope of mass communication. Mass communication का स्कोप अभी ये जमाना में बढ़ क्यों रहा है? क्योंकि ये जो टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन हो रहा है, आप कंपेयर कीजिए 10 साल पहले लोगों के पास इतना मोबाइल फोन्स नहीं था, इतना अपग्रेडेड टेक्नोलॉजी नहीं था, इंटरनेट इतना फास्ट नहीं था, पर अभी क्या हो रहा है, टेक्नोलॉजी बहुत तुरंत डेवलप कर रहा है। तो ये डेवलप के कारण क्या हो रहा है, ये mass communication का स्कोप बढ़ जा रहा है, लोगों और भी एडुकेटेड बन रहा है, media लिटरेसी बढ़ रहा है। ये एक कारण है कि टेक्नोलॉजी अच्छा हो रहा है इसलिए mass communication का स्कोप बढ़ रहा है। दूसरा जो बात है, रेंज ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी, पूरा ग्लोब में इकोनॉमिक एक्टिविटीज अच्छा हो रहा है। अच्छा कैसे हो रहा है, एक डिजिटल एज में एक अलग सा जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो रहा है, पूरा दुनिया का लोग सिविलाइज्ड हो रहा है, मतलब media लिटरेसी, media एडुकेशन बढ़ रहा है ताकि लोगों को इनकम का रास्ता भी आ रहा है। 10 साल पहले कोई सोच सकेगा कि यूट्यूब से इतना लाखों पैसा कमाया जा सकता है या दूसरा डिजिटल मार्केटिंग करके बहुत अच्छा, बहुत करियर ग्रोथ अच्छा हो सकता है, ये कोई सोचा भी नहीं था। पर ये mass communication इतना फ्लरिश कर रहा है, इतना बूम पोजीशन में आ रहा है ड्यू टू नंबर 1 कि टेक्नोलॉजी तुरंत बहुत जल्दी से आगे बढ़ रहा है, और उसके बाद दूसरा कि पूरा ग्लोबली लोग सिविलाइज्ड हो रहा है, media लिटरेसी बढ़ रहा है। और ये जो ट्रेड और कॉमर्स हो रहा है, इसके साथ क्या हो रहा है कि लिबरलाइजेशन, आप कोई से कोई भी कंट्री से हो, ये पूरा global, the, the whole globe is becoming a village, पूरा विश्व एक विलेज हो जा रहा है, जहां मतलब आज आप यहाँ बैठ के एक अमेरिकन क्लाइंट के साथ आप काम कर सकते हैं, या दूसरा वाइस वर्सा। तो पूरा ग्लोब से ये काम हो रहा है, ठीक है। ये ट्रेड और कॉमर्स सिर्फ अपना कंट्री में ये लिमिटेड नहीं है, ये पूरा कंट्री से जुड़ जा रहे हैं हम लोग। इसलिए mass communication का स्कोप एक वर्ल्ड पर्सपेक्टिव में बहुत अच्छा तरीके से तेजी से बढ़ रहा है। और तीसरा बात कि power of persuasion, mass communication जैसा कि मेन फंक्शंस ऑफ communication होता है परसुएट करना, तो ये mass communication, ये टेक्नोलॉजी इतना रैपिडली बढ़ रहा है, लोगों को इतना इतना इन्फ्लुएंसर्स आ रहे हैं आज के जमाने में, ठीक है। तो इसके कारण mass communication है, इसलिए इन्फ्लुएंसर्स आ रहे हैं, इसलिए ये स्कोप तेजी से बढ़ रहा है। तो इसके मुताबिक हम लोग आगे का स्लाइड में देखेंगे कि mass communication में हम लोग का स्कोप क्यों बढ़ रहा है, क्या-क्या स्कोप्स है mass communication में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इधर स्कोप्स मतलब क्या क्या है? एक है कॉमर्स और ट्रेड में, मतलब बिजनेस में mass communication plays a very important role. Social issue में mass communication बहुत अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं। सोशल इशू मतलब लोगों को बताना कि कैसे, मतलब लोगों को परसुएशन, mass communication, मास के साथ कम्युनिकेट करना। किसी भी सोशल इशू आप न्यूज के साथ देख सकते हैं कि न्यूज के साथ पब्लिक क्या चाह रहे है, पब्लिक क्या सुनना चाहते हैं, पब्लिक का ओपिनियन फॉर्म हो रहा है, ये mass communication के कारण। मतलब mass communication ये सोशल इश्यूज क्रिएट कर रहे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पार्ट है, mass communication ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करता है। ये जो एचआर वाला काम होता है ना कि ह्यूमन रिसोर्स, जॉब अपॉर्चुनिटीज देता है mass communication. Mass communication humans को लेके डील करता है। फिर हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग देखेंगे गवर्नमेंट अफेयर्स, मतलब गवर्नमेंट का कोई पॉलिसी आ सकता है, ये सब चीज लोगों को बताना है, लोगों को मैसेज डिसेमिनेट करना है, लोगों को मैसेज बोलना है, ये भी mass communication ही करता है, ये भी mass communication का एक स्कोप है। फिर है जो कॉमर्स एंड ट्रेड वाला पॉइंट बोला वो है वर्ल्ड का, मतलब पूरा ग्लोबलाइज्ड। पर दूसरा बात है अपना स्टेट में बिजनेस करने के लिए भी mass communication हेल्प करता है। Mass communication एक स्कोप देता है कि खुद का स्टेट में बिजनेस करो भाई। और अल्टीमेटली जो mass communication स्कोप देते हैं, mass communication हम लोग को एडुकेट करते हैं, because the main principles of communication और mass communication is to educate, is to inform. तो एडुकेशन का मतलब एकदम स्कूल में जाके किताब और बुक्स लेके या कॉलेज में जाके पढ़ाई करना नहीं। एडुकेशन मतलब कुछ चीज जानना, कुछ नया चीज जानना। जैसे कि एक एग्जांपल दे रहा हूं कि मेरे को ये mass communication का थोड़ा बहुत टॉपिक्स पता है because I am studying this particular subject for five years. तो इसके लिए मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करके आप, आप लोगों को साथ एक्सप्लेन करने का कोशिश कर रहा हूं ताकि आप लोग एडुकेट हो पाए, ठीक है। तो ये सारा स्कोप्स, ये एडुकेशंस, ये social issues, commerce and trades, ये सब कुछ ही तो एक एडुकेशन है। तो mass communication का अगर स्कोप्स देखा जाए तो एक होता है बिजनेस करने के लिए वर्ल्ड वाइड या स्टेट में, दूसरा है सोशल इश्यूज, पब्लिक का ओपिनियन फॉर्म करने के लिए। ह्यूमन रिसोर्स मैनेज करने का मतलब होता है कि जॉब अपॉर्चुनिटीज भी mass communication बहुत देता है। और अल्टीमेटली mass communication का जो मेन स्कोप है वो है एडुकेशन देना। अब हम लोग आगे का स्लाइड्स में देखेंगे each and every topics, each and every ये जो छह पॉइंट्स मैं डिस्कस कर रहा हूं, ये छह पॉइंट को हम लोग अगला स्लाइड्स में और भी आसान तरीके से समझेंगे। तो सबसे पहले आ रहा है कॉमर्स एंड ट्रेड। तो mass communication के साथ बिजनेस का क्या कनेक्शन है? कोई भी बिजनेस चलाना तो communication ही है, पब्लिक के साथ communication, be it internal public, be it external public. आप कस्टमर के साथ डील करेंगे, आप अपना खुद का कंपनी का लोग के साथ डील करेंगे। तो ये तो गया एक छोटा सा एस्पेक्ट। पर ईच एंड एवरी बिजनेसमैन, सब बिजनेसमैन चाहता है कि अपना बिजनेस एक्सपेंड हो, सही बात। तो बिजनेस जब एक्सपेंड होगा तो उसके लिए एक वर्ल्ड पर्सपेक्टिव चाहिए। जैसे जितना भी बड़ा-बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, जितना भी बड़ा-बड़ा कंपनी है, तो वो क्या चाहेगा कि अपना प्रोडक्ट एक वर्ल्ड फेमस रिकॉग्निशन पाए, ठीक है। तो ये वर्ल्ड फेमस होने के लिए क्या चाहिए? वर्ल्ड में अपना जानकारी चाहिए कि मेरा प्रोडक्ट है, I am from India and I sell this particular brand, X Y Z brand is my own brand. तो क्या करे, ओन ब्रांड को पूरा वर्ल्ड में शोकेस करने के लिए mass communication चाहिए। तो ऐसे शोकेस कैसे करेंगे? By the means of mass communication पूरा वर्ल्ड को ये दिखाएँगे। तो mass communication हम लोग को सबसे पहला स्कोप ये देता है कि ट्रेड एंड कॉमर्स का। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं क्या बोलते हैं। तो क्या चल रहा है अभी, अभी हम लोग का सोसाइटी में क्या चल रहा है, न्यूज क्या है, हार्ड न्यूज क्या है, सॉफ्ट न्यूज क्या है, ये सारा बात हम लोग को journalism या mass communication बताते हैं। कोई इन्फॉर्म करते हैं हम लोग को, हम लोग को जानना पड़ता है, हम लोग जानते हैं ये न्यूज के माध्यम से। अब देखिए, कुछ न्यूज मेरे लिए न्यूज है, आपके लिए न्यूज नहीं है, according to our own interest. पर ये जानने वाला चीज, ये अननोन चीज हम लोग को mass communication ही कम्युनिकेट करके बताते हैं। सोसाइटी में क्या चल रहा है, क्या इशू चल रहा है, अभी बजट आ रहा है तो फाइनेंशियल भी क्या होगा, क्या प्लान होगा, यूनियन बजट में क्या आएगा, वोट आने से क्या होता है, डेली क्या क्या कुछ हो रहा है, न्यूज़पेपर में सारा न्यूज एलिमेंट, सब कुछ mass communication बोलता है। मानिए दूसरा, ये जो कोविड वाला सीन था, हम लोग सबने ये पैंडेमिक फेस किए, तो क्या नया रेगुलेशंस आने वाला है, क्या करना पड़ेगा, लॉकडाउन कब से शुरू होगा, कितना केसेस बढ़ रहे हैं, तो क्या प्रिकॉशंस हम लोग को लेना पड़ेगा, ये सारा सब कुछ हम लोग को mass communication मैसेज डिसेमिनेट करते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं कि ह्यूमन रिसोर्स को मैनेज करना mass communication के साथ इसका रिलेशन क्या है, कनेक्शन क्या है। तो हम लोग को जैसे पता है कि mass communication मतलब एडुकेशन होना, कुछ चीज सीखना। तो जो चीज में हम लोग का इंटरेस्ट है वो चीज को और भी बेहतर कराते हैं ये mass communication. आपको फाइनेंस में, आपको फाइनेंशियल journalism में इंटरेस्ट है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, उसके लिए और भी आप उसका इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे। आप यूट्यूब वीडियो से गैदर कर सकते हैं इंफॉर्मेशन, आप ऑनलाइन आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं, आप व्लॉग्स देख सकते हैं। ये सब कुछ आपको एक अच्छा एडुकेशन देंगे। तो जब आपको अच्छा एडुकेशन मिल जाएँगे, जब आप काबिल हो जाएँगे, तब आप बहुत अच्छा तरीके से अपना जॉब परफॉर्म कर पाएँगे, अपना स्पेसिफाइड टारगेट जॉब परफॉर्म कर पाएँगे। तो ये होता है कि एक ऐसा जगह जहाँ आप आपका स्किल्स डेवलप कर सकते हैं। तो जितना एडुकेटेड आप अपना फील्ड में होंगे उतना सक्सेस आपको मिलेगा, उतना आप अच्छा तरीके से काम को कर पाएँगे। तो इसीलिए ह्यूमन रिसोर्स डेवलप करने के लिए भी mass communication बहुत इंपॉर्टेंट है।
पता है भाई गवर्नमेंट ना ये किया है, गवर्नमेंट ना ये टैक्स बढ़ा दिया है, गवर्नमेंट ना कैपिटल गेन टैक्स बढ़ा दिया है, गवर्नमेंट ना ये किया है, गवर्नमेंट ना वो किया है। तो इसका खबर कहाँ से मिलता है? इसका खबर भी newspaper, television, radio, electronic media तक यूट्यूब का चैनल से अपडेट सब जगह से मिलता है। तो गवर्नमेंट ऑफिशियली गवर्नमेंटल अफेयर्स भी आप लोगों को, आप लोगों तक पहुंचाते हैं, हम लोगों तक पहुंचाते हैं। कैसे? ये मीडियम यूज करके, ये media यूज करके। Now quickly moving on to the next part, that is the business of the state. State का बिजनेस मतलब mass communication के साथ बिजनेस का जो कनेक्शन है, जो पहले आप लोग को बता दिए कि वो ट्रेड, ग्लोबल ट्रेड वाला पार्ट में है। उससे पहले क्या आप बिजनेस एकदम स्टार्टिंग से ही ग्लोबली बिजनेस कर पाएंगे? नहीं। Business charity begins at home. Business शुरू होता है सबसे पहले घर से, घर मतलब अपना स्टेट से। तो mass communication छोटा-छोटा बिजनेस भी अपना स्टेट से स्टार्ट करते हैं। तो बिजनेस के साथ आप you might be wondering कि what is the relation between business and mass communication. Relation है, बिजनेस mass communication के अलावा होगा ही नहीं। आपका इंटरनल पब्लिक और आपका एक्सटर्नल पब्लिक सब किसी को आपको कंट्रोल करना पड़ेगा वो mass communication का हेल्प से। So now quickly moving on to the next part of this video, that is the education part. तो अभी हम लोग देखेंगे कि एडुकेशन मतलब mass communication का स्कोप ये एडुकेशन और mass communication के साथ कैसे जा रहा है। तो जो कि हम लोग को पता है कि the main function of mass communication is to inform, is to persuade, is to educate. लोगों को नया चीज बताना, लोगों को एडुकेट करना। मैं फिर से बोल रहा हूँ, एडुकेशन का मतलब अपना कॉपीज लेके स्कूल में या कॉलेज में जाना नहीं है। एडुकेशन का मतलब जानना, नॉलेज बढ़ाना। तो ये नॉलेज भी बढ़ता है mass communication के साथ, मतलब इंटरनेट से, हम लोग का टेलीविजन से, हम लोग का न्यूज़पेपर से, आर्टिकल से, बुक से, सब कुछ ही तो mass communication का पार्ट है। तो ये सबको जोड़ दीजिए एडुकेशन से। तो this also brings to our final point, that is education helps us. Education हम लोग को हेल्प करता है नया चीज जानने के लिए। तो एडुकेशन कहाँ से मिलेगा? एडुकेशन mass communication से मिलेगा। Thank you guys for watching at Is No Media. Keep supporting, and if you like our video, please do consider to subscribe our channel. Thank you.